राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह आप सभी धर्म प्रेमियों का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको गाज गाजनी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। अगर आप यह व्रत करते हैं तो आपको कहानी भी सुननी चाहिए। इससे कहानी सुनने का बड़ा धर्म लगता है। आइए अब हम गाज गाजनी की व्रत कथा सुनते हैं। भादवा मास की अनंत चतुर्दशी के दिन यह व्रत किया जाता है। कहानी सुनते हैं और बिना नमक का रोट बनाया जाता है। रोट हमेशा सम संख्या में बनाना चाहिए और रोट के साथ दही या फिर खीर खाते हैं। आइए अब हम गाज गाजनी की व्रत कथा सुनते हैं। एक बार एक साहूकार दंपति थे। उनके एक बेटा बहू थे। साहूकार के बेटे की शादी को कई वर्ष हो चुके थे, लेकिन उन्हें औलाद नहीं हुई। साहूकार दंपति ने अपने बेटे बहू को अनेक जगह दिखाया, टोने टोटके करे, जगह जगह देवी देवताओं को ढोक दिलवाए, डॉक्टर, नीम हकीम और वेद को दिखाया, लेकिन सब जगह निराशा हाथ लगी। तब एक दिन की बात है, साहूकारनी अपने पड़ोस में गई तो वहाँ औरतें व्रत कर रही थी, पूजा कर रही थी और कथा कहानी सुन रही थी। साहूकारनी ने पूछा कि आप सब ये क्या कर रहे हो, किसकी पूजा कर रहे हो और इसके करने से क्या फल मिलता है? तब पड़ोसन ने कहा कि बहन, हम गाज माता की पूजा कर रहे हैं, कहानी सुन रहे हैं। इसके करने से निर्धन को धन, निसंतान को संतान, कुंवारों के ब्याह हो, घर में अन्न धन के भंडार भरते हैं। तब साहूकारनी ने कहा कि अगर मेरी बहू के भी गर्भ ठहर जाए तो मैं भी सवा पाव का रोट गाज माता के चढ़ाऊंगी। साहूकारनी ने वहीं बैठकर संकल्प लिया और गाज माता की पूजा करी। फिर कुछ समय बाद उसकी बहू को गर्भ ठहर गया। तब साहूकारनी ने गाज माता से कहा कि हे गाज माता, जब मेरे पोता होगा तो मैं सवा ढाई किलो का रोट चढ़ाऊंगी। उसके बाद पोता हो गया, पोते की शादी हो गई, पोते के बच्चे भी हो गए, लेकिन साहूकारनी ने न तो गाज माता का व्रत किया, न ही पूजा करी और न ही बोलारी पूरी करी। तब एक रात्रि को गाज माता ने साहूकारनी के स्वप्न में आकर कहा, हे पुत्री, तूने संकल्प किया था कि जब तेरे पोता होगा तब मैं पूजा व्रत व बोलारी चढ़ाऊंगी। पुत्री, तू मेरी पूजा से विमुख हुई है, न तो तूने मेरी पूजा करी, न व्रत किया और न ही बोलारी चढ़ाई। तभी अचानक साहूकारनी की नींद टूट गई। उसने अपने पति को पूरी बात बताई। उसके पति ने कहा कि जैसा तुमने बोला था वो पूरा करो। सुबह उठते ही उसने गाज माता की पूजा करी और भादवा मास की अनंत चतुर्दशी को अपनी बहू के साथ व्रत किया। गाज माता के नाम का डोरा लिया और सवा पाँच किलो का रोट बनाकर गाज माता को चढ़ाया और अपनी गलती की गाज माता से माफ़ी मांगी।
शाम को जब साहूकारनी का बेटा घर आया और उसने अपनी पत्नी के गले में गाज माता का नाम का डोरा देखा तो उसे उतार कर फेंक दिया। और जब खाना खाने बैठा तो साहूकारनी के बेटे ने अपनी पत्नी की थाली में बिना नमक का रोट देखा तो पूछा कि यह क्या है। बेटे की बहू ने वापस कहा कि आज मैंने गाज माता का व्रत किया है, इसलिए बिना नमक का रोट और खीर खाऊंगी। तो उसके पति ने कहा कि तुम्हें यह रोट खाने की कोई ज़रूरत नहीं है, अभी हमारा बच्चा छोटा है, वह तुम्हारा दूध पीता है, अगर तुम यह रोट खाओगी तो उसका पेट दुखेगा। तब साहूकारनी के बेटे की बहू ने अपना रोट गाय को खिला दिया और उसने व्रत तोड़ दिया और नमक का खाना खा लिया। इससे गाज माता क्रोधित हो गई। उसी समय एक भयंकर आंधी आई। गाज माता गाजती गरजती आई और साहूकारनी के पोते को पालने सहित लेकर उसी गांव में भीलनी के आंगन में रख दी। भीलनी के कोई औलाद नहीं थी, वो भी गाज माता का व्रत व पूजन करती थी। उसने जब अपने आंगन में पालने सहित बच्चे को देखा तो वह बहुत खुश हुई। उधर साहूकारनी व साहूकारनी के बेटे के बहू जोर जोर से विलाप करने लगे। साहूकारनी ने गाज माता से प्रार्थना करी और गुहार लगाई कि हे माता, मुझसे या मेरी बहू से कोई गलती हुई है तो उसे क्षमा करो। तभी वहां आकाशवाणी हुई। गाज माता ने साहूकारनी से कहा कि पुत्री, तेरे बेटे की बहू ने मेरे नाम का डोरा उतार कर फेंक दिया और मेरे व्रत को खंडित किया है। मेरे प्रसाद के रोट को गाय को खिलाकर उसने नमक वाला खाना खाकर व्रत तोड़ा है, इसीलिए उसे मेरा शाप लगा है। तेरा पोता सुरक्षित है, तेरा पोता एक भीलनी के पास सुरक्षित है, तुम जाकर अपना पोता उनसे ले लो। तब साहूकारनी भीलनी के घर गई और उससे अपना पोता मांगा। भीलनी ने कहा कि अगर यह पोता तुम्हारा है तो निशानी बताओ। तब साहूकारनी ने कहा कि मेरे पोते के गले में जो सोने की चैन है उसके पेंडल में गाज माता की तस्वीर है। भीलनी गाज माता की परम भक्त थी। उसने बच्चे के गले में गाज माता का लोकेट देखा तो उसने खुशी खुशी उनका पोता उन्हें दे दिया। साहूकारनी ने दूधो नहाओ पुतो फलों का आशीर्वाद दिया और खूब सारा धन भी उपहार में दिया। उसके बाद साहूकार दंपति ने अपने बेटा बहू के साथ गाज माता का व्रत पूरे विधि विधान के साथ किया और सवामन का रोट गाज माता को भोग में चढ़ाया। जय हो गाज माता की। कहते हैं उसके दसवें महीने बाद भीलनी के ऊपर भी गाज माता प्रसन्न हुई और उसे दो सुंदर पुत्र हुए।
हे गाज माता, जैसे आपने भीलनी को सुख दिया, जैसे आपने साहूकारनी और साहूकारनी के बेटे की बहू को औलाद दी, वैसे सबको देना। कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। गढ़ती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। जय हो गाज माता की। कहानी सुनने वाले को सबको इसका फल देना। धन्यवाद।